दोस्तों, आज भले ही भारत के पास विश्व की चौथी सबसे शक्तिशाली सेना और पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी मौजूद हो, लेकिन इसके बावजूद आज भी भारत में विकास की काफी ज्यादा जरूरत है, जिस वजह से कई विकसित देश भारत को आर्थिक सहायता देते हैं ताकि इस फंड का इस्तेमाल हम खास तौर से अपनी गिनी चुनी परेशानियों को सुलझाने में करें, जैसे कि गरीबी और हेल्थ केयर सिस्टम पर। लेकिन अब एक एजेंसी की तरफ से आई ऑडिट रिपोर्ट ने एक काफी चौंकाने वाला दावा किया है, क्योंकि इस रिपोर्ट के अनुसार भारत को मिली कई बिलियन डॉलर की सहायता राशि पूरी तरह से बर्बाद हो गई, जिसके तहत इस लेटेस्ट रिपोर्ट ने यह बात सबके सामने रख दी है कि भारत को मिलने वाली काफी सारी सहायता राशि असल में कोई बड़ा इंपैक्ट डालने में नाकाम रही और कई मायनों में तो इस फंड ने अपने डेवलपमेंट गोल्स तक को हासिल नहीं किया, जो भारत समेत कई देशों के लिए काफी चिंताजनक खबर है, जिसके बारे में हम आगे वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए जानते हैं कि आखिर ये रिपोर्ट किस एजेंसी की तरफ से आई है और ये पूरा मामला क्या है। दरअसल दोस्तों, हम जिस रिपोर्ट की बात कर रहे हैं उसे आईसीएआई मतलब independent commission for aid impact ने पब्लिश किया है। आईसीएआई ने अपने ऑडिट रिपोर्ट में बताया है कि साल 2016 से लेकर 2021 के बीच में भारत को ब्रिटेन की तरफ से 2.3 बिलियन यूरो की सहायता राशि मिली थी, जिसका इस्तेमाल हमें कई जरूरी परेशानियों को हल करने में करना था, जिसे अगर सही तरीके से खर्च किया जाता तो भारत में गरीबी काफी हद तक खत्म हो सकती थी और हमारी मेडिकल सुविधाओं को भी काफी फायदा होता, लेकिन भारत ऐसा करने में नाकाम रहा। यहां तक कि इस रिपोर्ट ने यह तक दावा कर दिया है कि भारत को मिलने वाले फंड्स ने तो अपने ज्यादातर डेवलपमेंट गोल भी मिस कर दिए। रेफरेंस के लिए आप अपनी स्क्रीन पर डेली मेल के आर्टिकल का स्क्रीनशॉट भी देख सकते हैं। ऐसे में इस रिपोर्ट को पब्लिश करने के बाद आईसीएआई के चीफ डॉक्टर टेमसन बार्टन ने कहा है कि साल 2021 में भारत ब्रिटेन की तरफ से दूसरे देशों को मिलने वाले फाइनेंशियल एड की लिस्ट में ग्यारहवें नंबर पर था। यहां तक कि भारत को बांग्लादेश और केन्या जैसे देशों से भी ज्यादा सहायता राशि मिली है, जिस वजह से ये देखना काफी ज्यादा जरूरी है कि भारत को मिलने वाले हर एक यूरो सही जगह पर इन्वेस्ट किया जाए, ताकि ब्रिटेन भारत को कई बिलियन यूरो की सहायता जिस मकसद से कर रहा है उसे पूरा किया जा सके। लेकिन आईसीएआई की तरफ से सामने आई इस रिपोर्ट ने यह बात साफ कर दी है कि अगर हमारे पास फाइनेंशियल एड को चरणबद्ध और सही तरह से इन्वेस्ट करने के लिए कोई मजबूत योजना मौजूद नहीं है तो चाहे कितनी ही सहायता राशि या कर्ज क्यों ना मिल जाए, वह सब कुछ बेकार हो जाएगा। इसीलिए अब भारत के लिए यह काफी जरूरी हो चुका है कि हम गरीबी को खत्म करने के लिए एक मजबूत योजना लेकर आए, जिसके तहत हम देश में गरीबी को कम करने के साथ साथ अपने इंफ्रास्ट्रक्चर, एजुकेशन और हेल्थ केयर सिस्टम को भी मजबूत कर सकेंगे। हालांकि इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि मात्र कुछ बिलियन डॉलर की मदद से भारत में न तो गरीबी खत्म हो सकती और न ही अचानक से कोई बड़ा बदलाव लाया जा सकता है। लेकिन अगर हम गरीबी को हराने के लिए दो साल या चार साल का नहीं बल्कि दस साल की एक लंबी योजना बनाकर चले, जिसके तहत हम चरणबद्ध तरीके से हर साल कई बिलियन डॉलर अपने देश के इंफ्रास्ट्रक्चर और इंडस्ट्री में निवेश करेंगे, ताकि देश का एजुकेशन और हेल्थ केयर सिस्टम मजबूत हो सके, जिससे अपने आप ही देश की गरीबी खत्म होने लगेगी और सिर्फ तब जाकर हम कोई बड़ा बदलाव ला सकते हैं। बहरहाल बढ़ते हैं हमारी दूसरी खबर की तरफ। तो दोस्तों, ये खबर अमेरिका की तरफ से निकलकर सामने आ रही है, जिसके तहत अमेरिका ने भले ही पिछले दो सालों से भारत में कोई भी एम्बेसडर तैनात नहीं किया हो, लेकिन अपनी इसी कमी को छिपाने के लिए अमेरिका भारतीयों को दिए जाने वाले वीजा में एप्लीकेशन टाइम और प्रोसेस को कम करने के लिए तेजी से काम कर रहा है, ताकि बड़ी संख्या में भारतीयों को वीजा दिया जा सके। और आखिर अमेरिका भारतीयों को वीजा दे भी क्यों ना, आखिर अमेरिका के सबसे टैलेंटेड वर्किंग प्रोफेशनल ग्रुप होने के साथ साथ भारतीय अमेरिका के लिए काफी महत्वपूर्ण टूरिस्ट ग्रुप जो है, जिसके तहत इस साल अमेरिका 10 लाख से भी ज्यादा भारतीय को नॉन एमिग्रेंट वीजा को प्रोसेस करने की योजना बना रहा है, जिससे पिछले साल के मुकाबले ज्यादा बड़ी संख्या में भारतीय अमेरिका की यात्रा कर सकेंगे। रेफरेंस के लिए आप अपनी स्क्रीन पर द टाइम्स ऑफ इंडिया के आर्टिकल का स्क्रीनशॉट भी देख सकते हैं। वहीं पर आपको यह बात जानकर काफी हैरानी होगी कि पिछले साल यानी 2022 में भारतीय अमेरिका के तीसरे सबसे बड़े विजिटर थे, जो इस बात को दर्शाता है कि आज काफी बड़ी संख्या में भारतीय अमेरिका में पढ़ने, काम करने और घूमने के लिए जाना पसंद करते हैं, जो कोई हैरानी की बात भी नहीं है, क्योंकि अमेरिका हमेशा से ही इंडियन टूरिस्ट की पहली पसंद रहा है। हालाँकि भले ही अमेरिका काफी बड़ी संख्या में भारतीयों को नॉन एमिग्रेंट वीजा देने की बात कर रहा हो, लेकिन हम इस फैक्ट को भी नजरअंदाज नहीं कर सकते कि आज भी भारत में अमेरिका ने अपना कोई भी एम्बेसडर तैनात नहीं किया। यानी जिस देश को अमेरिका ने अपनी नेशनल सिक्योरिटी रिपोर्ट में अपना एलाई तक बताया, उस देश में अमेरिका का कोई एम्बेसडर ही मौजूद नहीं है, जो अपने आप में ही काफी अजीब बात है। बहरहाल दोस्तों, इन दोनों ही विषय पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। साथ ही हमारी आने वाली डेली ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन अवश्य दबा लें। फिर मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।